हेलो स्टूडेंट्स, maths zone के यूट्यूब चैनल में आपका फिर से स्वागत है। बहुत सारे बच्चों की डिमांड थी कि आप हमारे लिए क्लास ट्वेल्थ का physics का Blueprint भी लेकर आइए, तो क्लास ट्वेल्थ के physics के Blueprints की आज हम बात करने वाले हैं इस वीडियो में। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आप नए हैं और हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि बहुत ही जल्द हम physics से रिलेटेड एमसीक्यू क्वेश्चंस और शॉर्ट फॉर्मूले और शॉर्ट ट्रिक्स लेके आएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं chapter नंबर फर्स्ट से। Chapter नंबर फर्स्ट में आपको एक क्वेश्चन मिलने वाला है जो कि हाफ मार्क का होगा, ऑब्जेक्टिव यानी कि एमसीक्यू क्वेश्चन मिलने वाला है। एक क्वेश्चन आपको मिलेगा फिलिंग द ब्लैंक्स, ठीक है, और एक क्वेश्चन मिलेगा लॉन्ग। तो आपको यहां पर पता रखना है कि पहले chapter के अंदर हाफ मार्क्स का आएगा एमसीक्यू, हाफ मार्क्स की फिलिंग द ब्लैंक्स और एक आएगा लॉन्ग क्वेश्चन जो कि आएगा थ्री मार्क्स का। तो टोटल चार नंबर का हो गया है chapter, तीन क्वेश्चन आएंगे आपके। फिर सेकंड नंबर chapter है हमारे पास, ठीक है, स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता, जिसका नाम है। यहां पर भी एक एमसीक्यू, कोई खाली जगह नहीं आएगी, कोई फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं आएगी। यहां पर एक आपके पास वेरी शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, वेरी शॉर्ट जो कि एक नंबर का होगा। एक शॉर्ट क्वेश्चन आएगा, ठीक है, शॉर्ट वाले में यानी कि आपके डेढ़ नंबर का वो क्वेश्चन आएगा। तो टोटल ये भी तीन नंबर का है और तीन ही क्वेश्चन यहां से आने वाले हैं। थर्ड chapter हमारे पास है वैद्युत धारा, ठीक है, यहां पर आपके पास दो एमसीक्यू, एक खाली जगह, एक वेरी शॉर्ट क्वेश्चन और एक शॉर्ट क्वेश्चन आएगा। तो यानी कि इस chapter के अंदर से लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आने वाला है। आपके पास दो क्वेश्चन आएंगे, आधे आधे नंबर के एमसीक्यू आएंगे, एक खाली जगह आएगी जो कि आधे नंबर की होगी, वेरी शॉर्ट आएगा आपके पास एक नंबर का और एक डेढ़ नंबर का क्वेश्चन आएगा जो कि शॉर्ट होगा, यानी इसमें शॉर्ट लिखना पड़ेगा आपको आंसर, ज्यादा लॉन्ग लिखने की जरूरत नहीं है। फिर आपके पास चौथा नंबर chapter है गतिमान आवेश और चुंबकत्व। ये आपके पास देखिएगा एमसीक्यू आएगा एक, फिलिंग द ब्लैंक्स आएगी एक और एक यहां पर लॉन्ग क्वेश्चन आने वाला है। तो लॉन्ग क्वेश्चन आपको अभी तक देख रहे हैं आपके चार chapter में से दो chapter यानी कि पहला और चौथे chapter में से आएगा लॉन्ग क्वेश्चन। आगे चलते हैं, आगे आपके पास पांचवा chapter आ गया चुंबकत्व द्रव्य, छठा, सातवां, आठवां और नौवां, ठीक है। तो पांचवें chapter में आपके पास कोई एमसीक्यू नहीं, एक क्वेश्चन आएगा फिलिंग द ब्लैंक्स का आधे नंबर का, ठीक है। फिर आपके पास एक वेरी शॉर्ट क्वेश्चन एक नंबर का, एक शॉर्ट क्वेश्चन एक नंबर का, टोटल तीन नंबर का ये chapter रहेगा, ठीक है। तो ये चीज याद रखिएगा। छठे chapter में आपके विद्युत चुंबकीय प्रेरण नाम है chapter का, यहां पर कोई एमसीक्यू नहीं है, कोई फिलिंग द ब्लैंक्स नहीं है, वेरी शॉर्ट आएगा और दो क्वेश्चन आएंगे शॉर्ट, जो कि डेढ़ डेढ़ नंबर के होंगे। तो टोटल चार नंबर का ये चैप्टर है। फिर आपके पास एसी यानी प्रत्यावर्ती धारा आ रही है, यहाँ पर एक क्वेश्चन एमसीक्यू आ रहा है, ठीक है, एक क्वेश्चन फिलिंग द ब्लैंक्स आ रहा है, यानी कि आधे आधे नंबर के हो गए। एक यहाँ पर बहुत बड़ा क्वेश्चन आएगा चार नंबर का लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है ना, जिसके अंदर न्यूमेरिकल भी अपन देख सकते हैं, न्यूमेरिकल भी आ सकता है। जो भी थ्री मार्क्स और फोर मार्क्स के हैं उनके अंदर और ऑप्शन मिलेगा आपको, अथवा में आएंगे वो क्वेश्चन, ठीक है। आगे चलते हैं, वैद्युत चुंबकीय तरंग, यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन एमसीक्यू एक आएगा, शॉर्ट क्वेश्चन एक आएगा, तो ये टोटल दो नंबर का ही चैप्टर है, ठीक है ना। तो बिल्कुल ये दो नंबर का ही चैप्टर है, दो ही क्वेश्चन आने वाले हैं। सबसे ज्यादा मार्क्स का आएगा आपके पास ऑप्टिक्स, किरण प्रकाशिकी एवं प्रकाशिकी यंत्र। यहाँ पे दो क्वेश्चन आएंगे एमसीक्यू जो कि आधे आधे नंबर के होंगे। एक यहाँ पे आएगी फिलिंग द ब्लैंक्स जो कि आधे नंबर की होगी। यहाँ एक क्वेश्चन आएगा आपके पास डेढ़ नंबर का शॉर्ट क्वेश्चन, ठीक है, और एक आपके पास चार नंबर का क्वेश्चन आएगा, ये चीज याद रखिएगा। तो सात नंबर का ये चैप्टर बनता है। आगे चलते हैं, आगे आपके पास दसवां चैप्टर, ग्यारहवा, बारहवा, तेरहवा और चौदहवा। तो यहाँ पे वेव ऑप्टिक्स है हमारे पास दसवां चैप्टर, ये पांच नंबर का है। एक क्वेश्चन एमसीक्यू, एक क्वेश्चन फिलिंग द ब्लैंक्स, एक क्वेश्चन शॉर्ट और दो क्वेश्चन आएंगे, सॉरी एक क्वेश्चन आएगा वेरी शॉर्ट और दो क्वेश्चन आएंगे शॉर्ट, ठीक है। तो डेढ़ नंबर के दो क्वेश्चन आने वाले हैं, एक नंबर का एक क्वेश्चन, आधा आधे नंबर के दो क्वेश्चन। अब यहां पर अगला चैप्टर है हमारे पास ड्यूल नेचर ऑफ मैटर, विकिरण तथा द्रव की द्वैत प्रकृति। दो एमसीक्यू, यहाँ पर दो के आ जाएंगे, एमसीक्यू आ जाएंगे, एक फिलिंग द ब्लैंक्स आ जाएगी, ठीक है ना, एक वेरी शॉर्ट आ जाएगा और एक शॉर्ट आएगा। तो चार नंबर का ये भी चैप्टर है। फिर आपके पास एटम आ गया, परमाणु, दो एमसीक्यू आ रहे हैं, एक खाली जगह आ रही है, एक वेरी शॉर्ट आ रहा है और एक शॉर्ट आ रहा है। तो इस टाइप से जब आपको ये पता होता है कि एमसीक्यू खाली जगह कहां से ज्यादा बनने वाली, किस चैप्टर में से ज्यादा आने वाली है, तो वहां पर आप उस चैप्टर के बारे में छोटे-छोटे पॉइंट, फॉर्मूले और जो वैल्यूज होती है, फिक्स वैल्यू, यूनिवर्सल वैल्यू होती है, उनको आप जरूर याद कर लीजिएगा, क्योंकि डायरेक्ट वहां पे फिलिंग द ब्लैंक्स में डायरेक्ट वो वैल्यूज पूछी जाती है। नाभिक आपके पास अगला तेरह चैप्टर है, यहाँ पर ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन एक, वेरी शॉर्ट क्वेश्चन एक, शॉर्ट एक, यानी कि तीन नंबर का ये चैप्टर है। और लास्ट चैप्टर आपके पास आता है सेमीकंडक्टर वाला, जिसके अंदर एक एमसीक्यू आएगा, एक फिलिंग द ब्लैंक्स आएगी और एक लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, ठीक है ना। तो ये चार नंबर का चैप्टर है। तो टोटल आपके पास एमसीक्यू आने वाले हैं सोलह, खाली जगह आपके पास आने वाली है दस, वेरी शॉर्ट यानी कि एक एक नंबर के जो आएंगे क्वेश्चन वो होंगे आठ, शॉर्ट क्वेश्चन आएंगे जो डेढ़ डेढ़ नंबर के होंगे बारह, लॉन्ग क्वेश्चन तीन और वेरी लॉन्ग क्वेश्चन भी मान सकते हैं जिसके अंदर डेरिवेशन डायरेक्ट पूछा जा सकता है या न्यूमेरिकल आ सकते हैं, वो आपके पास दो क्वेश्चन। छप्पन नंबर का पेपर होने वाला है, इक्यावन क्वेश्चन आपके पास आने वाले हैं। तो थोड़ी अच्छी तरीके से तैयारी कीजिएगा, क्योंकि physics में जो छोटे पॉइंट्स होते हैं वो डायरेक्ट पॉइंट टू पॉइंट पूछे जाते हैं, वहां पर डेरिवेशन नहीं आएंगे इनके अंदर।
और यहाँ पर ही ज्यादा चांस बनते हैं कटने के। कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि वहां पे एग्जाम सेंटर में नकल करके एमसीक्यू कर लेंगे या कोई दूसरा आके बता देगा, तो उस गलतफहमी में मत रहिएगा। ये ट्वेल्थ क्लास है ना कि टेंथ क्लास, ठीक है ना। तो आने कर उसने गलत बता दिया तो आपके तो नंबर चले गए, क्योंकि इनके अंदर देखिएगा यहाँ पर एमसीक्यू और फिल इन द ब्लैंक्स में हमेशा क्या होगा, या तो आंसर सही होगा या गलत होगा, या तो नंबर मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे ज्यादा संभावना रहती है नंबर कटने की। वहां पर फिर भी हम चार नंबर का क्वेश्चन आया, हमने जैसा तैसा किया, तीन नंबर मिल गए, दो नंबर मिल गए, कुछ नहीं आ रहा था तो भी दो नंबर मिल गए। यहाँ पर कुछ नहीं आएगा तो सीधा जीरो नंबर मिलेगा, या गलत लिख दिया तो सीधा जीरो नंबर मिलेगा। तो इस प्रकार से आपको ये तैयारी करनी है। फ्रेंड्स के साथ ज्यादा से ज्यादा ये वीडियो शेयर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.